हाय फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है Diode का। आज हम बात करने वाले हैं Diode के बारे में कि Diode क्या होता है, Diode कैसे काम करता है, Diode का सिंबल क्या होता है, Diode की testing कैसे करते हैं। तो ये जो पूरा प्रोसीजर है वन बाय वन मैं आपको इस चैप्टर में बताने वाला हूँ। यदि आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और लाइक और कमेंट करना ना भूलें और शेयर भी ज़रूर करें। तो हम स्टार्ट करते हैं Diode के इस चैप्टर को। तो सबसे पहले आप देख पा रहे हैं कि ये जो Diode होता है ये एक तरीके का इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट होता है और ये ब्लैक कलर का होता है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये ब्लैक कलर का होता है और Diode के जो एक सिरा होता है उसके एक सफ़ेद पट्टी होती है, ये Diode की आइडेंटिटी होती है। इस तरीके का कंपोनेंट आपने बहुत सारे देखे होंगे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस में, टीवी, टेप, रेडियो, सभी डिवाइसेस में ये यूज़ होता है, मोबाइल फ़ोन और कंप्यूटर। तो ये जो पट्टी होती है, ये जो सिरा होता है इसको हम बोलते हैं कैथोड और जो अपोजिट सिरा होता है इसको हम बोलते हैं एनोड। तो जो ये कैथोड होता है, ये जो पिन होती है ये नेगेटिव होती है और अपोजिट वाली पिन होती है पॉजिटिव। ये जो सिंबल आप देख पा रहे हैं इसका ग्राफिकल सिंबल है। अगर सर्किट चार्ट की स्टडी आप कर रहे हैं तो इस टाइप का सिंबल आपको कहीं दिख जाए तो आप समझ लीजिए कि ये Diode है। तो ये इस Diode के ग्राफिकल सिंबल में भी आगे का जो सिरा होता है कैथोड होता है यानी नेगेटिव और पीछे का जो सिरा होता है एनोड यानी पॉजिटिव। तो हम आगे चलते हैं। ये जो Diode होता है ये सेमीकंडक्टर मटेरियल से मिलकर बना होता है। तो Diode के इंटरनल स्ट्रक्चर के बारे में मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। Diode के इंटरनली हम देखा जाए तो इसके अंदर दो टाइप के सेमीकंडक्टर मटेरियल्स होते हैं। इसको बोलते हैं पी टाइप, इसको बोलते हैं एन टाइप। तो इसके अंदर जो होता है एक करंट का फ्लो कैसा होता है कि एक साधारण भाषा में मैं आपको समझाऊं तो Diode का जो पॉजिटिव सिरा होता है और ये जो नेगेटिव सिरा होता है, यदि हम Diode के पॉजिटिव सिरे में पॉजिटिव सप्लाई दें और नेगेटिव सिरे में नेगेटिव सप्लाई दें तो Diode करंट को पास करता है, मतलब Diode करंट को पास करता है। और यदि हम Diode को अपोजिट सप्लाई दें, यानी इसकी पॉजिटिव पिन पे नेगेटिव सप्लाई दें और नेगेटिव पिन पे पॉजिटिव सप्लाई दें, तो Diode वर्क नहीं करता, मतलब ये करंट को पास नहीं करता है। तो इस तरीके से आप देख रहे हैं कि जो करे जो Diode होता है वन वे ट्रैफिक काम करता है, मतलब ये एक तरीके एक तरफ से करंट को पास करता है, मतलब पॉजिटिव सिरे पे यदि पॉजिटिव सप्लाई हम देते हैं तभी ये करंट को पास करेगा। यदि हम पॉजिटिव सिरे पे नेगेटिव सप्लाई देंगे तो ये आगे करंट को पास नहीं करेगा। तो ये वन वे ट्रैफिक काम करता है। तो मैं इसको इस ग्राफ के थ्रू समझाने की कोशिश करता हूँ आपको। देखिए यहाँ पे आपने देखा मैंने बैटरी से इस Diode को कनेक्ट कर दिया है और यहाँ पे एक बल्ब बल्ब भी मैंने कनेक्ट करके रखा है। बल्ब का एक सिरा मैंने बैटरी से जोड़ दिया है, नेगेटिव सिरा, और पॉजिटिव सिरे पे इस Diode को मैंने के थ्रू मैंने सप्लाई बल्ब को दी है। तो यहाँ पे बस मैं Diode का काम आपको समझाना चाहता हूँ कि यहाँ Diode क्या काम करता है। तो यदि Diode के पॉजिटिव सिरे पे पॉजिटिव सप्लाई जाएगी ओके, और Diode के नेगेटिव सिरे पे नेगेटिव सप्लाई होगी तो ये Diode काम करेगा। मतलब ये Diode करंट जो यहाँ से आ रहा है इसको फ्लो करेगा और ये बल्ब हमारा ग्लो करने लगेगा। मतलब यहाँ पे जो Diode है ये फॉरवर्ड बाइसिंग में लगा है। फॉरवर्ड बाइसिंग का मतलब ये होता है कि यदि Diode के पॉजिटिव पिन पे हम पॉजिटिव सप्लाई दें और नेगेटिव पिन पे नेगेटिव सप्लाई दें तो इसको हम फॉरवर्ड बाइसिंग बोलते हैं, और इस कंडीशन में ही बल्ब हमारा जलेगा और Diode हमारा काम करेगा। लेकिन हम यहाँ अपोजिट, यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए बैटरी का जो पॉजिटिव नेगेटिव टर्मिनल है वो Diode के पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट है, आप देख सकते हैं। और जो बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल है उसकी सप्लाई Diode के पॉजिटिव टर्मिनल नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट है। तो इसका मतलब है कि यहाँ पे Diode अपोजिट लगा हुआ है, मतलब Diode को अपोजिट सप्लाई दी जा रही है। Diode के पॉजिटिव सिरे पे नेगेटिव सप्लाई दी जा रही है और Diode के नेगेटिव सिरे पे पॉजिटिव सप्लाई दी जा रही है। तो इस कंडीशन को हम बोलते हैं रिवर्स बाइसिंग, और इस कंडीशन में ये Diode करंट को फ्लो नहीं करेगा। तो ये Diode का मेन फंडा होता है, इस तरीके से Diode काम करता है। आगे समझते हैं हम, जो Diode होता है ये अलग अलग इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस में काफ़ी टाइप के Diode यूज़ होते हैं। जैसे आप देख पा रहे हैं यहाँ पे, जैसे मैंने मेन मेन डायोड्स यहाँ पे लिए हैं जो सर्किट्स में यूज़ होते हैं। इसके अलावा भी बहुत टाइप के Diode होते हैं। जैसे आप देख पा रहे हैं यहाँ पे जेनरिक Diode, यानी जो अभी Diode के बारे में मैं आपको बता रहा था, उसको रेक्टिफायर Diode भी बोलते हैं, उसको पीएन जंक्शन Diode भी बोलते हैं। तो एक टाइप का ये भी Diode होता है। इसके अलावा एक जेनर Diode भी यूज़ होता है। इसके अलावा Schottky diode, LED diode, tunnel diode, photo diode, काफ़ी टाइप के डायोड्स ये यूज़ होते हैं। तो अभी आप आगे मैं आपको इन सब की working भी बताने वाला हूँ कि ये जो अलग अलग डायोड्स होते हैं किस तरीके से काम भी करते हैं अलग अलग सर्किट्स में। अब मैं बात करता हूँ कि जो हमारा मोबाइल फ़ोन है, जो हमारा मोबाइल फ़ोन है उसमें Diode, ये मोबाइल फ़ोन हुआ या लैपटॉप का मदरबोर्ड हुआ या डेस्कटॉप हुआ, मतलब हमारे जो एसएमडी Diode है जो छोटे डिवाइसेस में यूज़ होते हैं वो कैसे दिखते हैं। तो देखिए ये जो डायोड्स हैं इसकी शेप चेंज हो जाती है क्योंकि काफ़ी छोटे होते हैं, आप देख पा रहे हैं। ये जो डायोड्स हैं ये सब मोबाइल फ़ोन में यूज़ होने वाले डायोड्स हैं। तो इसमें देखिए यहाँ भी सामने एक पट्टी होगी, आप देख सकते हैं, ये इनकी पहचान होती है, उसके नंबर लिखे होते हैं। तो ये डायोड्स हैं। बाकी यहाँ पे एक मदरबोर्ड मैंने लगाया हुआ है नोकिया का, तो इसके अंदर आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक, एक कंपोनेंट है, ये Diode है। आप यहाँ देख सकते हैं एक पट्टी भी है यहाँ पे। तो ये जो पट्टी होती है क्या होती है, नेगेटिव होती है, और दूसरा जो पर्सन होता है प, प, इसकी पिन होती है वो पॉजिटिव होती है। और यहाँ पे भी ये देख पा रहे हैं। इसके अलावा देखिए दो Diode यहाँ भी लगे हैं, यहाँ पे छोटे छोटे हैं, थोड़ा सा देखने में आपको हो सकता है समझ ना आए, लेकिन हम पट्टी से भी इसके आइडेंटिफिकेशन कर सकते हैं कि पट्टी होती है तो इसे हम पहचान सकते हैं कि ये Diode है जो मोबाइल फ़ोन में यूज़ होते हैं।
अब यहाँ देखिए, जो Diode होता है, ये जब हम सर्किट चार्ट को स्टडी करेंगे तो Diode के जो सिंबल होते हैं उसकी working और types के हिसाब से बदल जाते हैं। अभी जिस Diode के बारे में मैंने आपको बताया उसको हम सेमीकंडक्टर Diode या रेक्टिफायर Diode या पीएन जंक्शन Diode बोलते हैं। ये जो Diode होता है, ये जो वन वे काम करता है, उसका सिंबल ऐसा होता है, ये देख पा रहे हैं आप। इसके अलावा जो जेनर Diode एक आता है, आगे मैं बताऊंगा इसकी working क्या होती है, उसका सिंबल ऐसा होता है। एलईडी जो लाइट जलती है, टॉर्च जलती है हमारे मोबाइल फ़ोन में, उसका सिंबल ऐसा होता है। बाकी जो मोबाइल फ़ोन में जितने सेंसर्स होते हैं उनका Diode का सिंबल ऐसा होता है। टनल Diode एक आता है स्विचिंग के लिए, उसका सिंबल ऐसा होता है। तो ये अलग-अलग सिंबल्स होते हैं सर्किट्स में Diode की आइडेंटिटी करने के लिए। अब हम बात करते हैं आगे working पे। देखिए, जो Diode मैंने अभी आपको पहले बताया, जो फॉरवर्ड बाइसिंग और रिवर्स बाइसिंग में जो वन वे, उम, सप्लाई को पास करता है, इसको हम rectifier Diode, PN junction Diode, semiconductor Diode के नाम से जानते हैं। ये जो Diode मेनली यूज़ होता है एसी करंट को डीसी करंट में बदलने के लिए। आपने देखा होगा, आपने रेक्टिफायर का नाम सुना होगा, हाफ रेक्टिफायर, ब्रिज रेक्टिफायर। ये जो रेक्टिफायर में मेनली इन डायोड्स का यूज़ किया जाता है करंट को अलग-अलग करने के लिए, डीसी सप्लाई में कन्वर्ट करने के लिए। तो ये इसको हम रेक्टिफायर Diode बोलते हैं। अब जीनर Diode जो होता है, जो हमारे जेनर Diode होता है, ये जो Diode होता है ये हमेशा रिवर्स बायस में काम करते हैं और इसका जो यूज़ होता है हमेशा, अ, सप्लाई को फिक्स करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। जैसे हमने 5 वोल्ट का जेनर लगा दिया तो वो जेनर ग्राउंड से कनेक्ट होगा और 5 वोल्ट से अगर ज़्यादा सप्लाई जाएगी तो वो ओपन हो जाएगा और पूरी सप्लाई को ग्राउंड कर देगा। तो आगे सिर्फ 5 वोल्ट जाने देगा, उससे ज़्यादा नहीं जाने देगा। तो ये फिक्स वोल्टेज के लिए काम करता है। वैसे मैं जेनर Diode पे एक अलग से चैप्टर में डालने वाला हूँ। उसके अलावा लाइट एमिटिंग Diode जो होता है, ये जो Diode होता है ये हमारे मोबाइल फ़ोन में टॉर्च का काम करता है, या बहुत सारी इन, अ, नोटिफिकेशन की जो लाइट्स होती हैं उनके लिए जो छोटा सा कंपोनेंट यूज़ होता है उसको एलईडी बोलते हैं हम, लाइट एमिटिंग Diode. ये जो Diode होता है वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को लाइट एनर्जी में बदलने का काम करता है। फोटो सेंसिटिव Diode, ये जो फोटो सेंसिटिव Diode होता है ये Diode का यूज़ मेनली हम, अ, सेंसर के रूप में करते हैं, हमारे मोबाइल फ़ोन में जो सेंसर होता है, और ये भी रिवर्स बायस पे काम करता है। और एक होता है टनल Diode, इस Diode का इस्तेमाल बहुत तेज़ी से स्विच कराने के लिए किया जाता है, स्विचिंग के लिए इस Diode का यूज़ किया जाता है। तो इस तरीके से ये डिफरेंट डिफरेंट types के डायोड्स होते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो, अ, हमारा जेनरिक Diode था, जो सेमीकंडक्टर ऐसा दिखता है, जो जेनर Diode होता है वो ऐसा दिखता है। तो हर डायोड्स का मैंने यहाँ पे एक फिगर दे दिया है, इससे आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं डायोड्स को।
अब हम आगे बात करते हैं Diode की testing की। तो देखिए जो Diode होता है वो उसको टेस्ट हम कंटिन्यूटी पे करते हैं, बीप की रेंज पे, जहाँ बीप का साउंड आता है वहाँ पे हम Diode को टेस्ट करते हैं। और Diode को टेस्ट करने पे मल्टीमीटर से अगर एक साइड से वैल्यू आती है और फिर मल्टीमीटर की पिन हम जब चेंज करेंगे तो वैल्यू नहीं आनी चाहिए, तो आपका Diode ओके है। मतलब Diode एक साइड से वैल्यू देगा और दूसरी साइड से वैल्यू नहीं देगा, तो इसको ओके कंडीशन बोलते हैं। इसके अलावा जो फॉल्टी कंडीशन, मतलब Diode तीन तरीके से ख़राब होता है, मतलब तीनों तरीके से ख़राब तो है ही है, इसके भी नाम है। जैसे एक तरीका होता है ओपन कंडीशन, यदि Diode को चेक करने पे दोनों साइड से कोई डिफ्लेक्शन नहीं दे रहा है, ज़ीरो, तो उस कंडीशन में भी Diode ख़राब होता है, लेकिन ऐसी कंडीशन को हम ओपन कंडीशन बोलते हैं। दूसरी कंडीशन होती है लीकेज। लीकेज यानी होता है कि दोनों साइड से वैल्यू आएगी, मतलब लीक कर गया Diode. आप पॉजिटिव को पॉजिटिव सप्लाई दोगे, नेगेटिव को नेगेटिव, तब भी फ्लो करेगा करंट, और अगर नेगेटिव को पॉजिटिव दोगे और पॉजिटिव को नेगेटिव दोगे तब भी करंट का फ्लो करेगा, मतलब बीच का जो जंक्शन है उसका ब्रेक हो चुका है, तो इसको हम लीकेज कंडीशन बोलते हैं। और इस कंडीशन में मल्टीमीटर दोनों साइड से वैल्यू देगा, तो इस कंडीशन में भी Diode ख़राब है। अब तीसरी कंडीशन होती है शॉर्ट कंडीशन। शॉर्ट कंडीशन के अंदर जब Diode दोनों तरफ से बीप देने लगे तो एक लाइक वायर काम करने लगे, तो समझ लीजिए आपका Diode शॉर्ट हो गया है, तो इस कंडीशन में भी ख़राब होता है। इस कंडीशन में मल्टीमीटर से जब आप चेक करेंगे तो दोनों साइड से बीप की आवाज़ आएगी। तो ये कंडीशंस थी Diode की। तो I hope ये चैप्टर आपको आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो यदि हेल्पफुल है, आपको मेरा मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ मेरे वीडियोस को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।